नमस्ते, this is Sanjeev from sanjibfintech. Friends, आज हम लोग एक stock लेके डिस्कस करेंगे जो मेरे को बहुत अच्छा यहाँ पे लगता है। इसका टेक्निकल एंड पोजिशनल व्यू देंगे। बेसिकली ये कंपनी है paras defence. बहुत अच्छी एक फंडामेंटल कंपनी है। पहले थोड़ा सा इसका रूट में जाके इसको थोड़ा देखेंगे किस टाइप का ये कंपनी है। फोर्टी ईयर्स से कंपनी सस्टेनेबल बिजनेस ग्रोथ के साथ काम कर रहे हैं। डिफेंस स्पेस इंजीनियरिंग में एक ज़्यादातर काम करते हैं। Technology, rockets, missiles, space, space research, novel system, land and arm vehicle का जो डिफरेंट काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी से ये लोग इम्प्लीमेंट करते हैं। And electronics warfare and surveillance, electromagnetic shield का इसका बहुत सारा यूनिक बिजनेस मॉडल है जो मेरे को बहुत बहुत अच्छा लगता है। ये कंपनी मोटा मोटी बोल सकते हैं कि private sector में डिफेंस में ये बहुत अच्छा फंडामेंटल कंपनी ये मेरे को लगता है। फ्रेंड्स, आज जो stock का व्यू देंगे वो तो आपको हम व्यू देंगे टेक्निकल और पोजिशनल का। उससे पहले थोड़ा सा आपको फंडामेंटल वैल्यू इसलिए दे रहा है क्योंकि बहुत अच्छा एक कंपनी है जिसको मेरे को लगता है यहाँ से बहुत अच्छा सस्टेनेबल ग्रोथ मिल सकता है। मार्केट कैप है थ्री थाउजेंड के करोड़ के आसपास, current price is seven sixty six, book value ninety seven के आसपास, फेस वैल्यू दस का। थोड़ा इसका हम चला आएंगे टेक्निकल पार्ट में। टुडेज 19 सितंबर 2022 बाइंग व्यू दे रहे हैं paras defence एंड टेक्नोलॉजीज के शेयर के बारे में। Current market price is seven sixty six, बोलते बोलते सेवन सेवेंटी थ्री हो गया। सेवन एट्टी नाइन के ऊपर आपको बाई करना है, मतलब बाइंग व्यू रखना है। स्टॉप लॉस आ, आ जाएगा, आ, मतलब स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन करके रखेंगे सेवन थर्टी फोर का। टारगेट करीब करीब एट एट्टी थ्री एंड एट नाइन्टी थ्री के आसपास आप इसका टारगेट रखिएगा। टाइम होराइजन दस से पंद्रह दिन। फ्रेंड्स, ये जो शेयर्स है इसमें हम आपको व्यू क्यों दिया इसके बारे में बताएंगे और इसका जो टारगेट एंड जो स्टॉप लॉस कैसे किए हैं वो भी दिखाएंगे। पहले इसको चार्ट को थोड़ा बड़ा करते हैं। देखिए इसका रेंज का ब्रेकआउट हो रहा है। मतलब पहला रीज़न मेरे को दिया, मतलब देने का कारण यही है कि ये शेयर ये बॉक्स के अंदर, ये रेक्टेंगुलर पैटर्न के अंदर चल रहा था। ओके, अभी जाके ये रेंज का भी ब्रेकआउट यहाँ पे, ये अगर सेवन एट्टी नाइन के ऊपर आ जाएगा तो इसका रेंज का ब्रेकआउट होगा। होप के फर्स्ट पॉइंट आपको समझ में आया होगा। सेकंड, इसका देखिए, इसका बहुत सारा भी हलचल होने लगा है।
तो उसी हिसाब से मेरे को लगता है इसमें थोड़ा सा मोमेंटम रहेगा। अब किसी भी पीएसयू सेक्टर का डिफेंस कंपनी उठा लीजिए, उसमें बहुत अच्छा मोमेंटम आया है। तो उसी हिसाब से मेरे को लगता है कि इसमें आपको थोड़ा सा अपसाइड मतलब थोड़ा अच्छा अपसाइड आ सकता है। इसका जो स्टॉप लॉस बैठेगा वो स्टॉप लॉस इसी लेवल के आसपास हम दिए हैं, सेवन थर्टी के आसपास जो ये लेवल है इसी लेवल के आसपास दिए कि देखिए ये जो एनगल्फिंग कैंडल का जो ब्रेकडाउन है वो अगर होगा तो इस हिसाब से मेरे को लगता है कि इसके नीचे अगर होगा तो बंद होगा तो ये आपको बहुत ज़्यादा नीचे जा सकता है इसी के लेवल के आसपास। तो उस हिसाब से मैंने आपको ये व्यू देने का कोशिश किया। सेकंड है इसका जो बुलिश फॉर्मेशन ऑफ पैटर्न है वो कंटिन्यूड है। देखिए जो दो रेड कलर का जो बैकग्राउंड हम किए हैं, मतलब जो रेंज हम टाना है वो भी one type of bullish signal provide कर रहा है। इसका जो टारगेट बैठेगा फ्रेंड्स वो फर्स्ट टारगेट हम आपको दिए हैं एट एट्टी थ्री का, मतलब इसके आसपास। इसको थोड़ा हम ब्लू लाइन दे देते हैं तो आपको और समझ में आ जाएगा। एंड इसका जो सेकंड टारगेट जो आएगा वो आएगा 893, मतलब इसी के आसपास। देखिए क्योंकि ये stock में उस टाइम में बहुत बहुत ज़्यादा हलचल हो रहा था आईपीओ के टाइम पे, तो उसी हिसाब से मैंने आपको यहाँ पे सेकंड टारगेट दिया है। मेरे को लगता है कि ये अगर इसी रेंज के ऊपर, ये जो इसी रेंज के ऊपर चलेगा तो ये बहुत बहुत जल्दी आ जाएगा। मिड कैप का शेयर है, जब भगता है तो बहुत ज़्यादा भगता है, और इसके रेंज के ऊपर में चलेगा तो इसका लेवल बहुत जल्दी आ जाएगा किसी भी टाइम पे। फ्रेंड्स और एक दो चीज़ हम आपको दिखाएंगे। इसका जो आरएसआई है वो बहुत अच्छा पोजीशन पे है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा व्यू मेरे को लग रहा है कि इसका स्ट्रेंथ बना हुआ है। ये 60 के ऊपर है, ये इसमें जो आरएसआई का जो स्ट्रेंथ है वो आपको मोटा मोटी ये जो दो लेवल है वो लेवल में जा मतलब लेके चल सकता है। एडीएक्स भी बहुत बुलिश है, इस तरीके का एडीएक्स देखा नहीं जाता है 38 39 के आसपास। तब हम होप करते हैं कि एडीएक्स जब यहाँ पे गिरेगा तो वोलेटिलिटी रहेगा, तो उसमें stock में उस तरीके का मोमेंटम आएगा। तो friends basis this is basically आपको डिस्कस करना था या आपके साथ डिस्कस करना था मेरा ये व्यू। कैसा लगा मेरा व्यू ज़रूर आप कमेंट करके बताइए। बहुत अच्छा फंडामेंटल कंपनी है, जो लोग सोच रहे हैं कि आप लेके लंबा रखेंगे उसके लिए भी बहुत बढ़िया है।
ये आपको पोर्टफोलियो में होना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कुछ भी बोलना होगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट टाइम में और कुछ अच्छा लगेगा तो हम आपके पास लेके आएंगे। और उसके साथ साथ ये भी आपको ध्यान रखना है, इसका कंडीशनल बाइंग व्यू, हाँ 789 के ऊपर भी चले मतलब चलेगा तभी ये शेयर में बहुत अच्छा फ्लक्चुएशन आएगा। देखिए 780 81 हो गया अभी। तो फ्रेंड्स ठीक है, कमेंट्री चलता रहेगा एंड बाइंग व्यू दिया है, it's a not a buying recommendation. Buying करने से पहले अपना financial adviser के साथ ज़रूर ज़रूर सलाह लीजिएगा, उनका ज़रूर जो मूल्यवान कमेंट है वो ज़रूर आप लोगों को अच्छा लगेगा शायद। अपना अपना हिसाब से इसको आप भी देख सकते हैं, पढ़ाई कीजिए, शेयर के बारे में जानिए, समझिए, रिस्क टॉलरेंस, रिस्क एपेटाइट कितना क्षमता है वो भी मेजर करके फिर stock market में इन्वेस्टमेंट करिए। फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching my video. Please subscribe my channel.